उसका पती सुहाग रात को ही मर गया पर उसने किसी को नहीं बताया सिर्फ मुझे बताया कि वो कैसे मरा कैसे वो क्या हुआ ना जैसे ही पारो अपने पती के साथ कमरे में गई उसका पती सारे कपड़े उतार के उसके सामने खड़ा हो गया तो पारो ने पूछा ये क्या है तो पती ने जवाब दिया ये चिडिया है पारो ने पूछा मैं इसके साथ खेलू तो पती ने बोला हाँ खेलो खेलते खेलते चडिया बड़ी होती गई फिर कुछ दिर के बाद चडिया ने पारो के मुख्यों पर थूख दिया पारो को गुस्सा आ गया उसने उसकी मुंडे मरोड डाली और अंडे सारे तोड डाले और गुस्सा चला दिया